हैं, अच्छे दिन लौटने वाले हैं। आप क्या कोई जानकारी है इस पर? अपडेट्स के साथ जुड़ गए हमारे सहयोगी उत्कर्ष चतुर्वेदी। उत्कर्ष, बताइए।
देखिए, अगर दिसंबर की आप बात करें तो ओमिक्रॉन का जो स्केयर आया था उससे पहले जो नंबर्स थे, जो लोड फैक्टर्स थे, वो वापस करीब 80 परसेंट के आसपास आ गए थे। एयरलाइंस फुल चल रही थी, कैपेसिटी बढ़ाने की बात कर रही थी, लेकिन उसके बाद ओमिक्रॉन का हिट आ गया और उसकी वजह से पहले तो वीकेंड लॉकडाउन हुए, नाइट कर्फ्यू हुए और जिस तरीके से नंबर बढ़े दिल्ली में, मुंबई में और बाकी शहरों में भी, उससे करीब 50 परसेंट का हिट आ गया जनवरी में। और एक टाइम ऐसा आया जो मिड जैन का टाइम था जहाँ पे जिस तरीके से नंबर्स थे, एविएशन कंपनीज ऑलमोस्ट आधी फ़्लाइट्स पे उड़ रही थी। उसके बाद आप देखते हैं कि पिछले हफ्ते से जो हमारे सूत्र हमें बता रहे हैं कि जो नंबर है वो बढ़ने लग गया है। जनवरी का अगर आप नंबर देखो सिक्सटी फाइव परसेंट का लोड फैक्टर का, जनवरी का जो लास्ट वीक है वो करीब सत्तर परसेंट तक आ चुका है। इस समय जो करंट लोड फैक्टर है वो सत्तर परसेंट है। जो एयरलाइंस हैं बता रही हैं कि जिस तरह से उनका बुकिंग ट्रेंड दिख रहा है, फेब फिफ्टींथ यानी कि जो मिड फेब है वहाँ पर आ, उनको ये उम्मीद है कि पूरा का पूरा वापस सेक्टर खुल जाएगा और करीब पचहत्तर परसेंट अस्सी परसेंट के आसपास का लोड फैक्टर वापस आना शुरू हो जाएंगे। इसका क्या कारण है? सबसे पहला कारण है कि नाइट कर्फ्यूज हट गए, वीकेंड लॉकडाउन हट गए, जहाँ थोड़े बहुत हैं भी वो भी अब हटना शुरू हो चुके हैं धीमे धीमे करके, क्योंकि नंबर्स फिर से नीचे आ रहे हैं। जो वेडिंग सीज़न है वो वापस शुरू हो रहा है। जो वेडिंग सीज़न था जो अभी चल रहा था उसमें दिक्कत ये थी कि रिस्ट्रिक्शंस बहुत थी, रिस्ट्रिक्शंस कम हो रही है तो वेडिंग के लिए भी आदमी बहुत सारा ट्रैवल करेगा। और जो टूरिज़्म था, जो बहुत सारे शहर थे, जो छोटे छोटे शहर जहाँ पे ट्रैवल टूरिज़्म के लिए होता है, वहाँ पे नाइट कर्फ्यू था। नाइट कर्फ्यू में ट्रैवल ऑलमोस्ट बहुत कम हो जाता है, तो वो भी वापस शुरू होगा। इसलिए फरवरी में उम्मीद लगाई जा रही है कि जो बुकिंग नंबर है वो पंद्रह से बीस परसेंट बेटर है जनवरी से, और जो पूरा मंथ एंड होगा वो करीब पचहत्तर परसेंट के लोड फैक्टर पर एंड होगा, ऐसे हमें एविएशन कंपनीज बता रही हैं।
ठीक है, तो लोड फैक्टर बढ़ने के संकेत मिले हैं। ओमिक्रॉन की जब चिंता गहराई थी तो एविएशन कंपनी के लिए मुश्किलें बढ़ी थी और अब जनवरी के मध्य में जैसा कि उत्कर्ष बता रहे हैं लोड फैक्टर घटकर 50 परसेंट के पास आ गया था, लेकिन अब ये उम्मीद जता रहे हैं कि फरवरी के आखिर तक ये 85 परसेंट के आसपास पहुंचने की उम्मीद है। तो एविएशन कंपनी के लिए एक राहत की खबर निश्चित तौर पर निकल कर आ रही है। नुरेश, एविएशन में वैसे तो मामला ठंडा ही है और जब तक।